कि अपनी बर्साथ हुई रात में चप्पर लोडग गए नीचे कि दुकान का करें दसकी नौट किट्टे विस्किले में यह को रुपरा इधर यह खेत में सारा पानी भर गया अब यह जो बारिस हुई है यह धान के लिए बहुत ही ज्यादा फाइदे मन्द अभी थोड़ी से बारिस कम हुई है अब हम जाने थोड़ा सा घूमने आपको दि कि अभ क्रिश के बाद भाइद में जो गन्य के खेते सारा गन्य का खेत भाइद बद송 के अठरसे में तु ayrच रड़ा साश ने थे लेगा दिए चावी लेओ जाओ घर से, चलो गोलू तो अभी जा रहा हम अपनी दुकान, गोलू को बिस्कित चहिए थे तो गोलू को बिस्कित देने जा रहे हैं दुकान बंद हो गई थे, तो चावी लेने आये थे बोलू कोई सा बिसकट जाए? एई एई लग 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 आज का व्लॉग है उसमें आपको बस हर तरफ पानी पानी दिखेगा क्योंकि 2-3 दिन से इतनी ज़्यादा बारिस हो रही है लोग बहुत ज़्यादा परेसान हो गए सारे लोग अपने घड़ों में कैद होके रहे गए और 10-5 मिट के लिए बारिस थमती है फिर से बहुत तेजी से बारिस होने लगती है अभी थोड़ा सा बारिस थमी थी तो मैंने सोचा थोड़ा अखेतों की तरफ घुम गयाते है तो कि सुबह से कहीं गय नहीं तो अभी हमने च्छातरों तक कैईरी कर लिया है यह अगर बारिस होगी तो थ्वासा बचाओ हो जागा इसे बाकिये भी गाउं के पास नहीं कड़ेते हैं यहां पर देखो गाउं दीख रहा है इधर का रास्ता पुरा ब्लॉक हो चुका है यह जो तलाब मैंने काफी वीडियो में आपको दिखाया यह यहां जो पानी का ले दान में देखो कितना ज्यादा पानी भरा हुआ है सारा हर तरफ पानी ही पानी दिख रहा है और यह साइड में थोड़ी सी मेड है खेत की इधरी से निकलने के उखोसिस करेंगी थोड़ा रिस्की है लेकिन धीरे धीर निकल जाएंगी यह तार लगा हुआ खेत के किनारे इसी को पकड़ पकड़ के दीरे धीरे रास्ते को क्रोच करेंगे यहां पे काफी गहराई है क्योंकि पानी इतना ज़्यादा भार गया देखो उपर तक पूरा लेबल इसका पानी का यह एक बराबर हो गया है यहाँ पर गहराई है ज्यादा दूसे इधर का यह रास्ता ब्लोक हो चुका है इधर से अब ज्यादा लोग नहीं निकलेंगे एक रास्ता उधर से है पक्की तो आगे चलते हैं इस पेंड के मोती तूटके नीशे गिर गया है कि बड़े खुबसुरत लग रहे हैं यह फ़ल देखके ऐसा लग रहा है कि यह बहुत अरसीले फ़ल है खाने में बड़ा टेस्टी लगेंगे लेकिन यह खाये नहीं जाते हैं इनको चीरिया खाते हैं सिर् तो यह मेरा दान का खेत है इसमें दोको कितना ज्यादा पानी भरा हुआ है आप से चाई की जोओत नहीं पड़ेगी गन्ना इसलिए नीचे लुड़क गया क्योंकि तीन-चार जी से लगातार बारिस हो रही थी बारिस के हाथ में तेज हवाएं भी चले थी और लगातार बारिस भोने की वज़े से जमीन थोड़ी सी नरम हो जाती और जब हवाएं चलती है तो गन्ना लुड़क जाता है तो यहां से वहां तक पूरा बर्बाद कर दी वारिस हो रही थी, बारिस में सारे लोग घर पे थे और तब ही उनको मौका मिल गया और इसमोके का फाइदा उठा के उन्होंने सारी फस़र बर्बाद कर दी यह दो पूरा बरबात कर दी, दान निकल भी रहते हैं, तो कोई यहां पर दान निकले हुए हैं, इधर का खा गए तो यहां पर दान नहीं है, और जानवरों से हर कोई परिसान है, रात में सारे लोग आते हैं अपने प्रिफिसर को देखने के लिए, यह वाले जो धान है यह आपते बार में तयार हो जाएंगे कि यह देखो पक गए आपते बार में जाएं काटे लिए इदर बर्कुल काटा है वाला इसे बार सोत रहे है तो तो दिक्कत वीजे पारिस ना होई तो मुद्ध चुका की बार आवे के संभाव लाएं अंडेड परसंट बार है तो था थे में लिए तो फिर इन का बलिवाई लिए लगा एक डिमी के दूरी काटकाट उपर निकाल लो तो तो सही घर पर लेच लेज़ाओ जाना बार है रहे हो तो फिर धान निकाल लिए पर निकाल लेगए पूरे डूब देपाने में यह को बहुत जादा नुकसान होगा तो तेज हवाय चलने लगी वारिष फिर से शुरू होगई तो अभी मुझे लग रहा है घर पूर निकलना चीज़ए तो अभी हम वापिस घर जा रहा है क्योंकि तेज हवाएं चलने लगी हैं वारिस भी तेज होगी